दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bajaj और मैं हूँ market में कई सालों से और मुझे समझ में आता है market में चलता क्या है। शेयर बाजार ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे ड्रीम्स सेल होती है। शेयर बाजार जहाँ पे हमें पता है कि अगर हम सब सही सही करेंगे तो हम बड़ा पैसा कमा सकते हैं। लेकिन शेयर बाजार वो जगह भी है जहाँ पे अगर आपने एक गलती की तो दुर्घटना भी घट सकती है। तो शेयर बाजार के अंदर में 1 crore, 10 crore, 100 crore पैसे कुछ भी कमाए जा सकते हैं। खाली एक पैटर्न, एक काम करने का तरीका आपका सही होना चाहिए। दोस्तों, एक छोटा सा प्रयास करूंगा अपने बारे में बताने का और मेरा जो एक journey रहा है शेयर बाजार में उसके बारे में आपको बताता हूं। 2005 में मैंने एमबीए कंप्लीट किया IIM Indore से और उसके बाद मैं ज्वाइन कर लिया JM Financials Bombay as a commodities analyst. Commodity analyst मतलब मैं इवैल्यूएट किया करता था, प्रिडिक्ट किया करता था कि क्रूड ऑयल और गोल्ड क्या करेगा। दोस्तों, उस समय तेजी बहुत ज़बरदस्त थी 2005, 6, 7, 8, और कुछ ऐसा हो रहा था कि जो प्रिडिक्ट करता था वो सही निकलता था। तो एक कॉन्फिडेंस आ गया अपने अंदर में कि शायद मैं बना ही हूँ market को प्रिडिक्ट करने के लिए और अगर खुद का पैसा डालूंगा तो पैसे शायद छाप लूंगा। यही ख्वाब, यही सोच को लेके मैं कलकत्ता वापस आ गया और 2006 में commodities trading करना चालू किया। मुझे लगता है दोस्तों ये मेरा बहुत अच्छा डिसीजन था। कमोडिटीज एक ऐसा एसेट क्लास है जो एक trader की नींव को बना देता है, क्योंकि कमोडिटी के अंदर में डिमांड सप्लाई का बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, कमोडिटीज के मैनिपुलेट होने के चांसेस कम है और उस समय कमोडिटीज market नया नया market था, 2006 की बात कर रहा हूं मैं, तो मेरे लिए वहां पे अपॉर्चुनिटीज ग्रैब करने का चांस मुझे ज़्यादा मिला। तो जनवरी 2006 से कमोडिटीज की journey चालू की 10 lakh रुपए से। 10 lakh रुपए क्यों? क्योंकि देखिए 10 lakh रुपए अगर नहीं डालूंगा तो घर कैसे चलेगा। 10 lakh रुपया ही करूंगा तब तो कुछ कैपिटल घर पे आएगा, रिटर्न आएगा। और 10 ही lakh रुपए नहीं डालूंगा, अगर 1 lakh 2 lakh रुपए से काम चालू करूंगा तो घर पे क्या बचेगा। तो जनवरी 2006 में 10 lakh रुपए से कमोडिटीज में काम चालू किया और पहला 5-6 महीना काफ़ी स्ट्रगल रहा, काफ़ी, क्योंकि जो एनालिसिस करके आते हैं और फिर trading में उतरते हैं वो समझ पा रहे होंगे कि ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। एनालिसिस करके बताना कि market तेज हो जाएगा और खुद के पैसे उसमें लगाना और उसमें से पैसा बनाना, ये दोनों अलग बातें हैं।
छह महीना लगा मुझे ये पूरा जर्नी को बिताने में, छह महीना लगा। जब जनवरी 2006 से चालू किया कमोडिटी Research करके Trading करना, और मोटा मोटी जुलाई तक समझ में आ गया कि क्या गलतियां मैंने कर रही है। तो वो 10 लाख में से I think 2 या 2.5 लाख रुपए मेरे नुकसान हो गए थे, which is fine, पैसे तो लगेंगे ही, क्योंकि अगर आप market में उतरें और रियल Trading कर रहे हैं तो पैसे तो लगने ही हैं। लेकिन जुलाई 2006 में आके एक पकड़ आ गई कि नहीं, अब पैसे नहीं लगेंगे। क्यों? क्योंकि अब समझ में आ गया है कि क्या सही तरीका है कमोडिटीज में ट्रेड करने का। दोस्तों, मैं स्कैल्पिंग किया करता था। स्कैल्पिंग का मतलब होता है कि हर भाव में ट्रेड करना। कमोडिटी का एक पिक्यूलरिटी है, खासकर जो कमोडिटीज ग्लोबल कमोडिटीज है, जैसे गोल्ड, सिल्वर, क्रूड, ये दुनिया के market जो यूएस के अंदर में बड़े-बड़े market है उनको इंडिया में फॉलो करता है। मैं एमसीएक्स में ट्रेड किया करता था, तो कहीं ना कहीं थोड़ा टाइम लैग था, तो वहाँ एक्शन होता था और उस एक्शन को यहाँ आने में थोड़ा समय लगता था। तो शायद उसका एक फ़ायदा मुझे मिल गया और स्कैल्पिंग करके मैंने अच्छा पैसा बनाया। 2006 में कहूँगा कि जो 10 लाख रुपए से मैंने चालू किया, तकरीबन 2006 एंड तक उसको मैंने 20 लाख रुपए कर दिया। तो पहला साल में बाय गॉड्स ग्रेस, मैं तो कहता हूँ market मुझे सपोर्ट दिया था, बाय गॉड्स ग्रेस 100% रिटर्न मैंने जनरेट किया और उसने मुझे एक अपना अलग सा कॉन्फिडेंस दिया। पैसे आ गए हो तो बहुत अच्छी बात है, because घर खर्चा के लिए पैसा चाहिए थे, बट कॉन्फिडेंस जो आया मेरे अंदर में कि मैं तो पहाड़ तोड़ दूंगा, मैं तो मचा दूंगा, ये कॉन्फिडेंस का कोई प्राइस नहीं है। और एक कॉन्फिडेंस तभी आता है जब आप पैसा कमाने का सही रास्ता पकड़ पाते हैं। तो दोस्तों, हम चाहे 10 लाख से चालू करें, चाहे 1 लाख से चालू करें, अगर पहला साल हम अपना कैपिटल को डबल कर देते हैं तो आप इमेजिन कर सकते हैं ना आपके अंदर में कितना कॉन्फिडेंस आएगा। 2006, 7, 8 बहुत ही ज़बरदस्त गुजरा। जो लोग उस समय market में आए हैं या थे वो मेरी बात से सहमत होंगे कि वो गोल्डन पीरियड था Trading करने का। बहुत पैसे बने, हर साल पैसे को डबल किया। 10 लाख का 20 हुआ, 20 का 40 हुआ, 40 का 80 लाख हुआ। और 2008 के अंदर में जो फॉल आया था वो था लॉटरी फॉल। और मेरा, मैं कहूँगा सौभाग्य था कि मैं उस समय कमोडिटीज़ पे ही ज़्यादा फोकस था, इक्विटी मैंने की नहीं थी। कमोडिटीज़ में क्या खास बात होती है कि मंदी में भी आप पार्टिसिपेट कर लेते हैं। इक्विटी में अगर आप कैश market में ले लिए हैं और भाव गिर रहा है तो आपकी हिम्मत नहीं होती उसको बेचने का। तो मेरा शायद वो लक था कि मैं उस समय भी कमोडिटीज़ में ट्रेड कर रहा था। मैं भर भर के हम लोगों ने कमोडिटीज़ बेचा जब market फॉल किया, तो 2009 तक मोटा मोटी वो पहला 1 crore रुपया बन गया।
अब आप कहेंगे कि सर ये तो आपका लक था कि आपने कमोडिटी सिलेक्ट कर लिया और आपका 10 लाख 1 करोड़ में कन्वर्ट हो गया। मैं कहूँगा यस, वो लक तो था, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा एक प्रोएक्टिवनेस भी था कि क्योंकि कमोडिटी बाज़ार में बहुत लोग नहीं हैं, वहाँ प्राइस इनएफिशिएंसी हो सकती है, तो क्यों ना वहाँ दिमाग लगाया जाए या कि कहीं और दिमाग लगाया जाए जहाँ पर शायद सब कोई लगे हुए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट लर्निंग है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि हमेशा ये सोचिए कि नया क्या है market में, किस नए प्रोडक्ट पे अभी काम चल रहा है या क्या नया आने वाला है, और उसमें दिमाग लगाइए, बिकॉज मलाई जो है वो नए प्रोडक्ट में ज़्यादा है, पुराने प्रोडक्ट में उतनी मलाई रहती नहीं है जितना हमको लगता है। हमें लगता क्यों है? क्योंकि मीडिया उसको हाइप ज़्यादा करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो 2008 में Currency market लॉन्च हुआ था, Currency फ्यूचर्स market, और क्योंकि मैं कमोडिटी करता था तो मुझे लगा कि चलो Currency भी ऐड कर लेते हैं। तो जनवरी 2006 में मैंने कमोडिटी चालू की और फिर अगस्त 2009 में मैं 2008 में मैंने Currency market चालू कर दिया। और Currency में भी वही बात, कोई था, था मैं था, मेरी टीम थी और बड़े-बड़े प्लेयर्स देखते नहीं थे उसको, तो मैंने उसका फ़ायदा उठाया और उस अपॉर्चुनिटी को मैंने ग्रैब किया। तो ये पूरा 2006, 7, 8, 9 का पीरियड है, ये commodity Currency के कारण एक बेसिक कैपिटल मुझे दे पाया जिस पे मैं अपने बिजनेस को और बिल्ड कर पाया। 2009 में जो market में फॉल आया और रिकवरी आई, उस समय मैंने डिलीवरी बेस्ड काम काफ़ी किया, क्योंकि पैसे जो कमाई हो रहे थे, मेरा नियम था कि जो भी पैसे कमाई होंगे उसका 25% मैं डिलीवरी बेस्ड शेयर बाजार में डाल दूंगा। क्यों? क्योंकि अगर आप पैसा शेयर बाजार में स्टॉक्स में डालेंगे तो वो लॉन्ग टर्म वेल्थ में आपको हेल्प करता है, प्लस आपका Trading बिजनेस से थोड़ा पैसा निकलता रहता है और लॉन्ग टर्म एसेट को क्रिएट करने में आपको हेल्प करता है। शुरू में नहीं, लेकिन जब आप कमा ले रहे हैं तो कम से कम 25% उसको कैश market में डिलीवरी काम के लिए डालिए। तो 2009 में मैंने वो कार्यक्रम चालू किया और 2009, 10, 11, 12, 13 ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त फेज था जहाँ पे डिलीवरी बेस एक्टिविटी हो रही थी, market में स्टॉक्स चल रहे थे, गिर रहे थे, चल रहे थे, बट ओवरऑल market काफ़ी बूम में था। commodity Currency में भी काफ़ी एक्टिविटी थी, फॉल के बाद रिकवरी आ गई थी, Currency में भी काफ़ी एक्टिविटी थी। तो 2013 तक दिन रात, आप मानेंगे नहीं दोस्तों, सुबह 8 बजे से रात को 12 बजे तक market में रियल टाइम लगा रहता था, लगा रहता था, लगा रहता था। लगने से फायदा क्या हुआ कि market में ये सारे asset class, equity, commodity, currency, इन सब का अंडरस्टैंडिंग शुरू के पाँच छः साल में मैंने क्रिएट कर लिया। तो आप देखिए दोस्तों, दो तीन चीज़ें जो सीखने लायक है, जो समझने लायक है। पहला पहला तीन चार साल बहुत क्रिटिकल है और इसमें आप जो भी कैपिटल लेके आएंगे वो कैपिटल को डबल करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बिकॉज वही आपके बेस कैपिटल को बिल्ड करता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि पहला कुछ समय बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होके थोड़ा बेस कैपिटल, चाहे पचास हज़ार है चाहे एक लाख है, वो डाल के market को टेस्ट करें, market को समझें, अपना एक रिसर्च और एनालिसिस फ्रेमवर्क को डेवलप करें और फिर जब market में ऑल इन जाएं तो फिर एक डिसेंट साइज ऑफ कैपिटल से जाएं। एक दो लाख रुपए से आप कभी भी दस करोड़ रुपया नहीं कमा पाएंगे। आपको अगर दस करोड़ का एक टारगेट बनाना है तब कहीं ना कहीं आपको पाँच लाख या दस लाख रुपए सिस्टम में डालने पड़ेंगे और चालू तो Trading से करना पड़ेगा, बिकॉज Trading ही एक लिवरेज देता है, नेचुरल लिवरेज देता है, जहां आप एक्टिव पार्टिसिपेशन करके एड ऑन रिटर्न जनरेट कर सकते हैं। बट जैसे जैसे आप बड़े होंगे, जैसे जैसे कैपिटल आपका बढ़ेगा, वैसे वैसे आप Trading से हट के थोड़ा investing की तरफ और वैल्यू क्रिएटिंग एसेट आइडियाज़ की तरफ ज़्यादा मूव करेंगे। तो दोस्तों ये था एक जर्नी शेयरिंग, एक थॉट जो आपके साथ में शेयर किया हूँ। अगर हो सके तो इससे कुछ सीख लीजिए और हो सके तो market में अपना जो पाथ है उसको प्रॉपरली डिज़ाइन कीजिए। और कहीं पर भी आपको लगे कि मैं आपका हेल्प कर सकता हूँ, मेरे इस वीडियो पे आप कमेंट दीजिए, मेरे साथ कनेक्ट करिए। और पैसे के मामले में तो नहीं, बट नॉलेज के मामले में जहाँ मुझे लगेगा कि मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूँगा। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और मेरे कार्य को शेयर करते रहिए। Bye bye.